हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग? मेरा नाम है Rahul Agarwal and welcome back to digitally solved. तो गाइस आज हम डिस्कस करेंगे ऑटोमेटेड मैसेज का जो हम Facebook messenger पे यूज़ कर सकते हैं। बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है और बहुत ही यूज़फुल टॉपिक भी है ये। जब भी आप कोई ऐड चला रहे हो Facebook पेज पे या फिर आपका Facebook पेज काफ़ी बड़ा है और उस पर काफ़ी ज़्यादा मैसेजेस आते हैं, तो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट हो जाएगा ये टॉपिक देखना कि ऑटोमेटेड मैसेजेस कैसे करें। यानी कि मैसेज कोई करता है, यूज़र आपको कोई मैसेज सेंड करता है तो उसका ऑटोमेटिकली रिप्लाई कैसे चला जाए। तो आइए इसको प्रैक्टिकली समझते हैं कैसे करते हैं। ये मैं आ गया Facebook के डैशबोर्ड पे और मैंने अपना एक पेज सेलेक्ट कर लिया है और यहाँ लेफ्ट साइड में हम देख सकते हैं तो सेटिंग्स का एक ऑप्शन है, सेटिंग्स पे हम क्लिक करेंगे और उसके बाद हम चले जाएंगे यहाँ पे मैसेजिंग पे। तो अब हम आ गए मैसेजिंग की सेटिंग्स पे और नीचे जाके हम देख सकते हैं तो हमारे पास ऑप्शन दिख रहा है सेट अप automated responses. तो हम क्लिक कर देंगे सेटअप पे। तो अभी ओपन हो गया गाइस और हम एक एक करके इसके सारे ऑप्शन देखेंगे। सबसे पहला जो ऑप्शन दिखा रहा है वो ग्रीट पीपल का है और उसमें इंस्टेंट रिप्लाई का है ऑप्शन, तो हम इसको अब ऑन कर देते हैं। अब आप देख सकते हैं यहाँ पे ये ऑन हो गया है हमारा और यहाँ ऐसे दिखेगा हमारा जो इंस्टेंट रिप्लाई है अभी। मतलब कि कोई भी जना हमें कोई भी मैसेज भेजता है तो फर्स्ट रिप्लाई हमारा ये वाला चला जाएगा उसको ऑटोमेटिकली। हम चाहें तो इसको एडिट यहाँ से कर सकते हैं, कुछ भी लिख सकते हैं। तो बस यहाँ पे मैंने एक सैम्पल मैसेज लिख दिया है जो कि चला जाएगा किसी भी यूज़र को जो भी हमें टेक्स्ट करता है, मैसेज करता है। और हम यहाँ पे सेलेक्ट कर सकते हैं कि हमें messenger पे चाहिए, Facebook messenger हो गया ये, और Instagram पे चाहिए, तो हम दोनों सेलेक्ट करके रहने देते हैं, काफ़ी ईजी रहेगा हमारे लिए। और यहाँ पे आप देख सकते हैं ऐड कस्टमर्स नेम करके एक ऑप्शन है। इसमें first name of recipient, surname, full name, Facebook का अपने पेज का लिंक, वेबसाइट का पेज का link, phone number, email address, काफ़ी कुछ देख सकते हैं। तो मैं यहाँ पे अपनी वेबसाइट का लिंक डालता हूँ। मेरी वेबसाइट अभी है नहीं तो मैंने यूट्यूब चैनल डाल रखी है अपनी वेबसाइट के नाम पे, तो इसलिए यूट्यूब चैनल का लिंक आ गया है यहाँ पे। और मैं अपना email एड्रेस भी डाल देता हूँ यहाँ पे। तो ऐसे करके आप काफ़ी डिटेल्स ऐड कर सकते हैं। और यहाँ पे आप इमोजी का भी ऑप्शन देख सकते हैं अगर आपको कोई इमोजी ऐड करना हो तो। अब मैं यहाँ से इसको कर देता हूँ सेव। तो गाइस यहाँ पे आप देख सकते हैं टाइमिंग इन्होंने सेंड इंस्टेंटली पे कर रखा है। और अब चलते हैं अपने नेक्स्ट ऑप्शन पे जो कि अवे मैसेज का। अब अवे मैसेज बेसिकली क्या हो गया, जब आपके ऑफ आवर्स हो गए, यानी कि जब आपका बिजनेस ऑफ है, कोई रिप्लाई करने के लिए हो या नहीं, कोई मैसेजेस को रीड करने के लिए नहीं है, तो फिर आप इसको सेट कर सकते हैं इस तरह से। एडिट पे जाएंगे हम यहाँ पे तो टाइमिंग आप सेलेक्ट कर सकते हैं और इंडिविजुअली ईच डे के लिए आप हर टाइम सेलेक्ट कर सकते हैं कि जिस टाइम पे आपका बिजनेस शट डाउन होता है, टेम्परेली नहीं चल रहा होता है, तो आप एक अलग मैसेज उसके लिए लिख सकते हैं। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं इन्होंने एक डिफ़ॉल्ट मैसेज लिख रखा है, thank you for your message, we are away and can't respond at this time, we appreciate you getting in touch. तो इस तरह से बेसिकली कस्टमर को पता चलता था कि अभी वो बिजनेस ऑफलाइन है या करंटली रिस्पॉन्ड नहीं कर रहा है।
लेकिन गाइस मैं आपको बोलूँगा, रेकमेंड करूँगा कि आप इसको तभी यूज़ करें जब आपका जो बिजनेस है वो कुछ हफ्तों के लिए या कुछ महीनों के लिए ऑफ हो रहा हो, तभी इस फीचर को यूज़ करें। अगर आप जैसे डेली अपनी टाइमिंग्स अलग-अलग होती है उसके हिसाब से करना चाह रहे हैं तो मत कीजिएगा, वरना सामने वाले को ऐसा लग सकता है कि आपका बिजनेस टेम्परेरी क्लोज्ड है, तो हो सकता है उसने मैसेज देखा और उसको लगे कि बिजनेस तो अभी चल नहीं रहा है, इसको कोई फ़ायदा नहीं कॉन्टैक्ट करने का। इसलिए इस मैसेज को तभी करें जब आप सही में कुछ टाइम, ज़्यादा टाइम के लिए ऑफ हों। अब आ जाते हैं हम नेक्स्ट टॉपिक पे जो कि फ्रीक्वेंटली आस्क्ड क्वेश्चंस का। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है और मेरे ख्याल से 90% लोग इसी टॉपिक के लिए automated responses को यूज़ करना चाह रहे होंगे। तो हम चल के देखते हैं इसमें क्या करना होता है। अभी ऑफ हो रखा है, मैं इसको यहाँ से ऑन कर देता हूँ। सजेस्टेड क्वेश्चंस आ रहे हैं इसमें। तो इसमें हमें क्या करना होता है गाइस, देखिए आपको पता है आपका बिजनेस क्या है, उसमें यूजुअली जो फर्स्ट बारी कोई क्लाइंट आता है, पहली बार कोई क्लाइंट आता है, तो वो जनरली क्या क्या क्वेश्चंस पूछता है। जैसे कि वो पूछ सकता है आपकी क्या सर्विसेज हैं, क्या कॉस्ट है आपकी, क्या आपकी ओपनिंग आवर्स हैं, क्या मैं मीटिंग शेड्यूल कर सकता हूँ या नहीं। तो ये सब चार पांच कुछ डिफ़ॉल्ट क्वेश्चंस होते हैं जो हर कस्टमर लगभग पूछना ही चाहेगा आपसे। तो आप ये पहले से ही डिफाइन करके रख सकते हैं, वो क्वेश्चंस को यहाँ पे लिख सकते हैं और फिर उनका आंसर भी ऑटोमेटेड रिस्पॉन्स के तौर पे सेट कर सकते हैं। चलिए मैं आपको एक क्वेश्चन लिख के दिखा देता हूँ। देखिए यहाँ पे मैंने लिख दिया है do you provide Google ad services, और मैंने इसका रिस्पॉन्स ऑटोमेटेड लिख दिया है येस। और आप चाहते हैं तो यहाँ पे अटैचमेंट लगा सकते हैं, कोई लिंक लगा सकते हैं कोई बटन के तौर पे, यानी कि अगर आप एक्स्ट्रा डिटेल्स देना चाहते हैं, कोई ब्रोशर है आपका वो देना चाहते हैं, या फिर अपनी वेबसाइट का कोई पर्टिकुलर लिंक देना चाहते हैं तो वो आप इधर से कर सकते हैं। और ऐसे करके आप काफ़ी सारे क्वेश्चंस इसमें ऐड कर सकते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं लिमिट है 5 क्वेश्चंस की, आप ऐड कर सकते हैं। अब मैं यहाँ पे इसको सेव कर देता हूँ। तो ऐसे में मैं रेकमेंड करूँगा आप 3-4 क्वेश्चन को प्री डिफाइन करके चले ही, ताकि जो भी यूज़र आता है उसको अच्छे से ऑप्शंस दिख जाते हैं और उसको अच्छे से डिटेल में इंफॉर्मेशन मिलने के ज़्यादा चांसेस रहते हैं। और ऐसे करके आप देख सकते हैं इधर बहुत सारे ऑप्शन हैं। कॉन्टैक्ट इन्फॉर्मेशन आप सेव करना चाहते हैं बाय डिफ़ॉल्ट, लोकेशन, आवर्स हो गए। इधर जॉब एप्लीकेशन का ऑटोमेटेड रिस्पॉन्स सेट कर सकते हैं आप कि आपने रिसीव कर लिया या नहीं। और, और हर कैटेगरी में आपको गाइस अटैचमेंट या बटन का कोई ऑप्शन मिल जाएगा, यानी कि कोई भी आप लिंक प्रोवाइड करना चाहते हैं तो आप वो कर सकते हैं, जिससे कि और भी डिटेल मिल जाएगी आपके यूज़र को। और इधर एक और ऑप्शन है, इसको भी देख लेते हैं, पॉजिटिव फीडबैक, नेगेटिव फीडबैक। ये, ये बेसिकली अगर कोई फीडबैक देता है आपको, यहाँ पे लिख रखा है 10 minutes after someone has given a feedback, तो उसको ऑटोमेटिकली ये रिप्लाई चला जाएगा। एक बार इसको देख लेते हैं। मैं इसको यहाँ पे इन्होंने डिफ़ॉल्ट जो टेक्स्ट लिख रखा है इसी को सेव करके देख लेता हूँ। तो गाइस अब मैं आपको चल के दिखाता हूँ लाइव एग्जांपल पे कि अगर कोई मैसेज करता है तो उसको कैसा दिखता है एग्जैक्टली और क्या रिप्लाई आता है उसको। ये मैं आ गया अपनी पर्सनल प्रोफाइल पे और I am interacting as myself right now. और मैंने यहाँ पे मैसेज पे क्लिक करा तो आप देख सकते हैं जो मेरा डिफ़ॉल्ट क्वेश्चन है वो आ गया है, तो देखिए जैसे मैंने इस क्वेश्चन पे क्लिक किया वो क्वेश्चन उधर सेंड हो गया और फिर ऑटोमेटिकली इधर से रिप्लाई आ गया येस का। तो गाइस यहाँ पे मैं आ गया हूँ और यहाँ पे आप देख सकते हैं do you provide Google ads का डिफ़ॉल्ट क्वेश्चन आ रहा है। अगर मैं इस पर क्लिक करूँगा तो फिर ये क्वेश्चन जो है सेंड हो जाएगा और फिर ऑटोमेटेड एक रिप्लाई आ जाएगा। तो गाइस इस तरह से आपने देखा कि ऑटोमेटेड रिस्पॉन्स कैसे सेट कर सकते हैं आप। और मैं ये भी बता देता हूँ कि काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है, काफ़ी यूनिक फैक्टर हो जाता है आपके लिए कि जब भी कोई आप पेज पर आता है हमेशा, तो क्योंकि आप ऑनलाइन होंगे नहीं तो तुरंत ही अगर उसको रिप्लाई मिल जाए तो उसको ऐसा लगता है या तो किसी अच्छी कंपनी का है या रेपुटेटेड कंपनी का है और या फिर कोई और या फिर मतलब कि वो रेगुलरली अपडेट होता रहता है, तो इसलिए जल्दी से रिप्लाई आ गया है। तो गाइस आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में। तब तक के लिए अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें अपने फ्रेंड्स के साथ। और अगर आपके पास कोई भी Digital Marketing से क्वेरी है तो आप कमेंट्स में लिख सकते हैं, मैं ज़रूर ट्राई करूँगा उसको Solved करने की।